Hello, welcome to the channel Excel camp. Hello students, अभी देखो आपका फाइनल एग्जाम्स होने वाले हैं। आज ट्वेंटी थर्ड जनवरी 2022 है। सीबीएसई के सैम्पल पेपर्स आ गए हैं और फरवरी एंड में या मार्च में आपके एग्ज़ाम्स होंगे। मोस्ट प्रोबेबली ऑफलाइन होंगे, डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा, सब्जेक्टिव होगा, अभी क्लियर नहीं है लेकिन ज़्यादा चांसेस यही है। तो इस टाइम आपका पढ़ने का समय है सभी स्टूडेंट्स का। बेसिकली मैं ये वीडियो 10th class के स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ, बाकी ये सभी के काम आएगी क्योंकि पढ़ने की अप्रोच तो सेम रहती है। देखिए, इन दिनों में आपको किन बातों का ध्यान रखना है। एक सबसे बड़ा डाउट होता है बच्चों का कि हम कौन सी बुक्स पढ़ें, कितनी बुक्स पढ़ें, कौन सी रिफ्रेशर अच्छी होगी, कहाँ से प्रैक्टिस करें। स्ट्रेटेजी बना लो सिंपल। जैसे मान लीजिए आप मैथ्स के लिए पढ़ना चाहते हैं, ncert की बुक जो मेन टेक्स्ट बुक है ncert की वो लीजिए, एग्जाम्पलर लीजिए, ये दो आपकी बेसिक बुक्स रहेंगी। ncert से पढ़ने के बाद फिर रिफ्रेशर्स में R D Sharma, R S Agarwal, P K Garg, you like और ऑनलाइन मिलने वाले बहुत सारे पेपर्स हैं। बच्चे गलती क्या करते हैं, देखो मैं आपको बताता हूँ। अब आर डी शर्मा आपने खरीद ली, आर डी शर्मा बहुत एक्सटेंसिव बुक है, बहुत सारे क्वेश्चंस उसमें इलेवेंथ स्टैंडर्ड के हैं जो 10th के सिलेबस में आपके प्रिस्क्राइब्ड ही नहीं है। आप उसको लेकर और फिर टेंशन ले लें कि ये तो बुक हमसे हो ही नहीं रही, अब क्या करें, ये तो हम कर ही नहीं पा रहे, बहुत प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, आप वो पूरा पूरा नहीं कर पाते हैं और अगर वो करते हैं तो आपके दूसरे सब्जेक्ट नेगलेक्ट हो जाते हैं, तो स्ट्रेस बनता है। स्ट्रेस लेना ही नहीं है आपने। आप रिफ्रेशर के लिए एक बुक रख लीजिए, या तो आर डी शर्मा या आर एस अग्रवाल। सैम्पल पेपर्स के लिए आप पी के, ये प्रैक्टिस के लिए पी के गर्ग रख लें या you like रख लें। अप्रोच क्या होनी चाहिए, आपने कोई टॉपिक पढ़ा, जैसे आप एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी, बेसिक फॉर्मूला याद किए, उसके बाद ncert के सॉल्व एग्जाम्पल किए, उसके क्वेश्चंस किए, एग्जाम्पलर के क्वेश्चन किए, then you come to the variety. आपको ये पता चलना चाहिए कि यार मेरे को ये ना रिवर के साइड में ट्री है, उसकी हाइट निकालनी, ये क्वेश्चन मेरे से सही नहीं हो रहे, तो वो क्वेश्चन फिर आर डी शर्मा से उठाओ, वो क्वेश्चन आप आर एस अग्रवाल से उठाओ, उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। R D Sharma, R S Agarwal पूरी पूरी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और ना ही बच्चे आसानी से कर पाएंगे, इसमें कोई टेंशन नहीं लेनी। बहुत ज़्यादा बुक्स रेफर नहीं करनी, बेसिक बुक एक होनी चाहिए। रेफरेंस आप जितनी मर्जी बुक से कर लो, वो टॉपिक का रेफरेंस होता है कि मुझे ये टाइप का क्वेश्चन गलत हो रहा है मेरा, तो मैं इसकी प्रैक्टिस करूं, उसके लिए आप अलग-अलग बुक्स देख लो। अभी तो ऑनलाइन बहुत प्रैक्टिस पेपर्स मिल जाते हैं, वो यूज़ करो। तो बुक्स के बारे में तो ऐसा हो गया। साइंस में क्या करना है, ncert की जो बुक है ना, बेसिक बुक, वो आपको इन बिटवीन द लाइन पढ़नी है, उसको पढ़ना है, उसमें जो एक्टिविटीज़ है उनको पढ़ना है, समझना है। देखो पढ़ते वक्त ना आपको अपना माइंड बिल्कुल फोकस रखना चाहिए, हम किस लिए पढ़ रहे हैं, उसमें क्या पॉइंट है। और जब आप ncert पढ़ लेते हैं, एग्जाम्पलर पढ़ लेते हैं, <clears throat> फिर आप करिए क्वेश्चंस। क्वेश्चंस के लिए कोई भी सैम्पल पेपर ले लीजिए, एक्स्ट्रा बुक की कोई ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। मंजीत सिंह, लखमीर सिंह, मंजीत सिंह, ये मंजीत कौर, ये बुक यूज़ करते हैं बच्चे, वो आपकी मर्जी है एक्स्ट्रा जाना चाहे तो। देखो एक ही टॉपिक को एक बुक से पढ़ा, फिर दूसरे से पढ़ा, फिर तीसरे से पढ़ा, टाइम वेस्टेज है। एक ही जगह से पढ़ो, एडिशंस उसमें कोई वैल्यू ऐड करनी है दूसरे बुक से ऐड कर लो, कोई पॉइंट ऐड करना है ऐड कर लो। पढ़ने का तरीका ये होना चाहिए कि एग्जामिनर क्या पूछेगा आपसे, क्या जो एग्जामिनर पूछ रहा है आपको वो आता है कि नहीं। <clears throat> अब मान लीजिए मैं आपसे ये पूछूं कि बच्चे आपका नाम क्या है, और आप मुझे कहो कि सर मैं नई दिल्ली में रहता हूँ, आपका आंसर गलत नहीं है, आप नई दिल्ली में रहते हो, आपने बिल्कुल सही बताया है, लेकिन आपने वो तो नहीं बताया ना जो मैं पूछ रहा हूँ, मैं तो आपका नाम जानना चाहता हूँ ना। तो आप सीधे सीधे कहिए कि सर मेरा नाम ये है। ज़्यादातर बच्चे ये नहीं देख पाते, ये नहीं पढ़ पाते कि एग्जामिनर हमसे क्या चाहता है, क्वेश्चन में हमसे पूछा क्या गया है। क्वेश्चन को ही ढंग से नहीं पढ़ते, और क्वेश्चन को जब ढंग से नहीं पढ़ते तो जो पूछा गया है वो तो लिखते नहीं है, कुछ एक्स्ट्रा लिखते हैं, फिर कहते हैं कि हमारा पेपर तो बहुत अच्छा गया था, हमारी मार्किंग अच्छी नहीं हुई। ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ना होगा, कहाँ पर एग्जामिनर की एम्फेसिस है वहाँ पे आपको आंसर करना होगा। तीसरा जो ध्यान रखने की बात है, इन दिनों में आप स्ट्रेस में आ जाते हो क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, पाँच सब्जेक्ट्स हैं बेसिकली, आपको सारे मैनेज करने हैं। कभी भी दूसरे बच्चों से कंपटीशन करके मत पढ़िए। ये देखिए एकेडमिक्स है, इसमें आप जितना अच्छा करेंगे उतना आपका स्कोर आएगा, दूसरा बच्चा कितना करेगा उससे आपका कोई रिलेशन नहीं है। अगर ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता तो मैं कहता कि नहीं दूसरे की परफॉर्मेंस आपको अफेक्ट करेगी, यहाँ नहीं करेगी। आपका कोई फ्रेंड कहता है कि मैंने तो आर डी शर्मा सारी कर ली, तो कहो वेल डन, बहुत अच्छा किया आपने, आपको घबराना नहीं है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपको टेंस करेंगे, आपको ये लगेगा यार मेरे फ्रेंड ने तो इतना कर लिया, मुझे तो नहीं आ रहा। ऐसा नहीं है। आप बेसिक अपने गोल को एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन करिए, इस टाइम टाइम बाउंड प्रिपरेशन करिए। बुक्स का मैंने बता दिया, यही लॉजिक आपको एसएसटी में रखना है। एसएसटी में भी आपको ncert बुक्स को ठीक से फॉलो करना है। क्वेश्चंस आंसर्स याद करने से कहीं अच्छा होगा आप टेक्स्ट को पढ़ें। यही इंग्लिश में भी करना है, यही हिंदी में भी। इसके बाद आता है रिवीजन, जो हम बहुत सारे बच्चे नहीं करते, गलती करते हैं बच्चे इसमें, रिवाइज नहीं करते चीज़ों को, रिवीजन करना है। मैथमेटिक्स में फॉर्मूले ठीक से याद होने चाहिए, साइंस में केमिस्ट-, केमिस्ट्री अगर आप कर रहे हैं तो इक्वेशंस ठीक से याद होनी चाहिए। रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद जो थर्ड स्टेज है, टाइम बाउंड प्रैक्टिस, आप यू उस गूगल से, यूट्यूब से कहीं से भी कोई एक वीडियो उठाइए, कोई टेस्ट उठाइए, हाफ एन आवर का टेस्ट है, वन आवर का टेस्ट है, उस टाइम बाउंड में पेपर को करके फिर चेक करके देखिए कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी है। जब आप ऐसे करने लगेंगे तो आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होने लगेगी। स्ट्रेस में नहीं आना है। अगर आप सिस्टम से तैयारी करेंगे तो आप बहुत अच्छा कर पाएंगे। All the best for exams and your preparations. मैं दूसरे वीडियोस भी आपके लिए बनाऊंगा। कोई स्पेसिफिक हेल्प चाहिए तो आप कमेंट्स करके मुझे बता सकते हैं। All the best.